सुमेन मित्रा जी, अब्दुल मनान जी, दीपा दास मुण्शी जी, शंकर बलाकर जी, स्टेज पे कॉंग्रेस पार्टी के हमारे सब नेता, कारेकरता, यूथ कॉंग्रेस, नेस्यू आई, महिला कॉंग्रेस, सिवादल के हमारे सब लोग, भाईयों और बहनों, प्रेस के हमारे मित्रों, आप सब का यहां बहुत-बहुत स्वागत, और खास्तों से जो महिलाएं आई हैं, आप कभी यहां पे स्वागत, तमस्कार, कैस साल पहले नरेंद मोदी जी प्रधान मंत्री बने और अलग-अलग वाइदे किये उन्होंने हर बैंक अकाउंट में 15 लाग डालने का वाइदा किया याद है आपको याद है मिला 15 लाग रुपिया नहीं सुना ही नहीं दिया मिला हाँ या ना यहाँ जो महिला है आई है आपके बैंक अकाउंट में 15 लाग आया नहीं तो चोकिदाज यहां भी जाते हैं जूटे वाइदे करते हैं तो मैंने सोचा मैंने सोचा कि अगर यह 15 लाग का जूट बोल सकता है तो कॉंग्रेस पार्टी भी सचाई बोल सकती है तो पांच महीने पहले मैंने कॉंग्रेस पार्टी के एकॉनोमिस को तिंक टैंक्स को बुलाया और उनसे का कि देखिए मुझे एक बात बताईए नरेंद्र मोधी ने 15 लाग रुपए का जूट बोला था नरेंद्र मोधी ने बोला था कि हर बैंक अकाउंट में 15 लाग रुपए डालेंगे मैं सच जानना चाहता हूं हिंदुस्तान की सरकार हर बैंक अकाउंट में कितना पैसा डाल सकती है यह जो हमारी माताय बहने आई हैं इनके बैंक अकाउंट में हिंदुस्तान की सरकार कितना पैसा डाल सकती है मैंने कॉंग्रेस पार्टी के तिंक टैंक से एकॉनमिस से पूछा मैंने उनसे कहा मुझे लंबे बाशन नहीं सुनने मुझे एक नंबर चाहिए एक नंबर चाहिए और कुछ नहीं चाहिए आपसे जाईए काम कीजिए चार-पाँच महीनों में मेरे पास आईए मुझे बताईए एक नंबर दीजिए कितना पैसा हिंदुस्तायन के 20 प्रतिशन सबसे गरीब लोगों के बैंक अकाउन में जा सकता है और मैं आज कुछी से कहना चाहता हूँ कि कुछी दिन पहले वही लोग वापस आए और कागस पे उन्होंने एक नंबर लिख दिया नंबर था 72,000 रुपए 72,000 रुपए मतलब कंग्रेस पार्टी हर गरीब व्यक्ति के बैंक अकाउंट में सिधा सिधा हर साल 72,000 रुपए डालने जा रही है मैंने सोचा अगर ये नरेंद्र मोदी हिंदुस्तान के चोरों के बैंक अकाउंट में पैसा डाल सकता है तो कंग्रेस पार्टी हिंदुस्तान के इमानदार किसानों के बैंक अकाउंट में महिलाओं के बैंक अकाउंट में बेरोजगार युवाओं के बैंक अकाउंट में पैसा डाल सकती सही बोला ला 72,001 साल के 3,60,005 साल के सीधा आपके बैंट अकाउंट में जाने वाला है जिसकी भी आमदनी 12,000 रुपे प्रती महीने से कम की है इस भीड में जो भी लोग हैं जिनकी आमदनी 12,000 रुपे हर महीने से कम की है उन सब लोगों के बैंक अकाउंट में कॉंग्रेस पार्टी साल के 72,000 रुपे डालने जा रही है मोदी जी आपको जो करना करो मुझे कोई फरक नहीं पड़ता आप उनकी चौकीदारी करोगे आप अने अनमानी की चौकीदारी करोगे तो मैं किसानों को मजदूरों को गरिबों की मदद करूंगा योजना का नाम न्याई योजना पांच साल जो उन्होंने अन्याई किया है हम न्याई करने जा रहे हैं चौकीदार भईया ठीक से बोलिए चौकीदार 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 अच्छा अब चौकीदार ने चोरी किस्से की आज सुप्रीम कौट ने कहा है कि राफाइल मामले में कोई ना कोई घपला हुआ है चौकीदार चोर है और चौकीदार का चेहरा आपने देखा पहले यूँ बोलता था अब यूँ बोल रहा है चेहरा सुकर गया है देश की आँख में आँख नहीं मिला पा रहा है बाशन देखता है तो कभी उदर देखता है कभी उपर देखता है कभी नीचे देखता है, कभी साइड में देखता है चोकिरदार डर गया है क्योंकि चोकिदार चोर है और जनता ने चोरी पकड़ ली है तो हम आपको निया ही योजना देंगे और यहाँ आपके खेत है इन खेतों के बिलकुल पास हम फूट प्रोसेसिंग का कार खाना लगाएंगे आपके लिए कि आप अपना माल सीधा फैक्टी में जाके बेचो और आपके जेब में सही दाम सही पैसा आपके एनाइज के लिए आपके फल के लिए आपके सबजी के लिए मिले अच्छा एक और बात एक और बात देखिए बड़े उद्योग पती करजा लेते हैं पैसा वापिस नहीं देते उनकी जेल नहीं होती उन पर कोई कारवाई नहीं होती तो हमने मैनिफेस्टों में लिख लिया है हिंदुस्तान के किसी भी किसान को करजे के लिए जेल नहीं डाला जा सकेगा मेरा कहना है अगर अने लंबानी 45,000 करोर रुपए चोरी करके जेल नहीं जाता है तो किसान क्यूं जेल जाए पहले आप उसे जेल में डालिए पहले आप उसे जेल में डालिए फिर किसान की बात करते हैं आपने उनका तीन लाग पचास हजार कर्जा माफ किया और किसानों का कर्जा माफ नहीं हुआ अच्छा एक बात बताईए मम्ता जी ने किसानों का कर्जा माफ किया नहीं किया राजिस्तान में मध्यप्रदेश 36 गर में चुना हुआ मैंने भाषर में बोला देखिए अगर नरेंद्र मोधी जी लाकों कुरोर रुपए कर्जा माफ कर सकते हैं तो कॉंग्रेस पार्टी किसानों का कर्जा माफ कर सकते हैं वो बिजनस वालों का करें या 15 लोगों के करें, हम किसानों के करेंगे। मैंने बाशन में बोला देखिए, चुनाओं के बाद मध्या प्रदेश राजिस्तान चत्रिस गड़ में 10 दिन के अंदर किसानों का कर्जा माफ हो जाएगा। और 10 दिन नहीं लगे, दो दिन के अंदर कॉंग्रेश पार्टी ने तीनों प्रदेश में हर किसान का कर्जा माफ कर डाला। अब ममता जी गरीबों की बात करती हैं। उन्होंने आपका कर्जा माफ क्यों नहीं किया। किया। नहीं, मगर कॉंग्रेश पार्टी की देश में सरकारे हैं, मध्य प्रदेश, चत्विजगार, राजिस्तान, पंजाब, करनातक, इन में से आप किसी भी प्रदेश में चले जाएए, वहाँ पूछिए, क्या कॉंग्रेश पार्टी ने किसानों का कर्जा माफ किया, हाँ य बीजेपी के साथ नहीं लड़ रही हुई, बाई और बैनों, राफाल का मामला किसने उठाया, चौकिदार चोर है, चौकिदार को चोर किसने बनाया। कि चोकिदार आज को ठीक से भाशन नहीं देपा रहा है डर डर के बोलते हैं क्योंकि सोचते हैं घर जाजे सोचते हैं कि भाईया कॉंग्रेस पार्टी ने राफाइल मामले में फसादी आए मैं इंवेस्टेगेशन होगा तो जेल जाओंगा चोकिदार के दिल में ड़र है कहां से आया कॉंग्रेस पार्टी ने किया हम लड़े अच्छा वह एक बात बताओ कॉंग्रेस पार्टी ने बीजेपी के साथ तो कभी घट बंदन नहीं किया न हमने तो कभी नहीं किया कि मम्ताजी ने किया मम्ताजी ने तो किया है तो देखिए देश में बीजेपी के खिलाव कि कॉंग्रेस पार्टी जबर्दस्त तरीके से लड़ाई लड़ी है और मैं आपको आश्वासन देना चाहता हूं आप घबराईए मत कॉंग्रेस पार्टी 2019 के चुनाओं में नरेंद मोदी को हराने जा रही है और उसके बाद राफाईल मामले पे जो यह हवाई जास एरफॉस के हवाई जास की पैसे की चोरी हुई है उसके इंक्वाईरी होगी इंक्वाईरी होगी और जिसने चोरी की है गैरंटी करके कह रहा हूं सजा होगी उसकी कोई नहीं बच सकता यह सच्चा ही है अच्चा ममता जी ने मोधी जी ने रोजगार देने का वाइदा किया था मोधी जी ने कहा था दो करोड युवाओं को हर साल रोजगार देंगे ममता जी कहती है रोजगार दिलवाएंगे आप बताइए मोधी जी और ममता जी ने रोजगार दिलवाया बंगौल की जनता को को यहां पर है जिसको नरेंद्र मोधी ने या ममता जी ने रोजगार दिया हो एक युवाओं है यहां पर नहीं है मैं आपको बताता हूँ और मैं जूटे वाइदे नहीं करूँगा दो करोड युवाओं को रोजगार देने का वाइदा नहीं करूँगा मैं आपको साफ बता देता हूँ हिंदुस्तान की सरकार में 22 लाख रोजगार खाली पड़े हैं उन 22 लाख रोजगार को मैं आपको दिलवा दूँगा और पंचायतों में 10 लाख और युवाओं को रोजगार दिया जा सकता है पुरे देश में 10 लाख युवाओं को पंचायतों में रोजगार दिया जा सकता है वो तक 10 लाख रोजगार मैं आपको दिलवा सकता हूँ मैं 2 koronen की बात नहीं करूँगा, जूटी बहूंगा मैं 15 लाख की बात नहीं करूँगा मैं 30 60 000 की बात करूँगा वो सच्चा ही है वो मैं आपको दे दूँगा निया योजना के मुताबिक 3,60,000 रुपए बैंक अकाउट में मैं दिलवा दूँगा 15,00,000 नहीं दे सकता साब बोल दूँगा 15,00,000 नहीं दे सकता हूँ क्योंकि अगर 15,00,000 दे दिया हिंदुस्तान की अर्द्ववस्ता नश्ट हो जाएगी नुकसान हो जाएगा सबका मगर 3,60,000 देने से नहीं होगा अब लोग मुझसे पूछते हैं पैसा कहां से आएगा मैं बताता हूँ जो मध्यम वर्ग के लोगें मिडल क्लास के लोगें मैं आपको बताना चाहता हूं एक रुपिया आपकी जेब से नहीं आएगा एक रुपिया आपकी जेब से नहीं आएगा पैसा कहां से आएगा मैं बताता हूँ निरव मोधी 35,000 क्लोड़ après चोड़ी करके भाग गया विजयमालिया 43,000 क्रोड रुपे करजा दिया 30,000 रुपे राफाइल का क्या पैसा दिया पैसा इन चोड़ों से आएगा मैं एक एक करके इनके जेब से पैसा निकाल के आपके जेब में डालूँगा मुझे कोई फ़र्ट नी पड़ता मेरा नाम मरे नरेंद मोदी नहीं है, मैं इन लोगों से नहीं ड़ता मैं जंता का आद्मी हूँ, मैं किसानों का आद्मी हूँ मैं मज़़ूरों का आद्मी हूँ चोटे दुकानदारों का स्मॉल मीटियम बिसनस वालों का हिंदुस्तान की जंतागा आदमी हूँ मुझे इन लोगों से कोई डरत निलगता है यह मेरी मार्केटिंग तो करते नहीं है नरेंद्र मोदी जी की मार्केटिंग करते हैं मेरी तो नहीं करते हैं मुझे इंसे कुछ लेना देना नहीं है तो मैं आपको यह मैसेज देने आया हूँ दो हिंदुस्तान नी बनाने एक हिंदुस्तान एक जंडा है एक हिंदुस्तान होगा सब का हिंदुस्तान होगा हर जात का हर धर्म का हर प्रदेश का हर भाशा का नरेंदर मोदी दो हिंदुस्तान बनाना चाहते हैं निलम्बानी वाला और एक हमारा माताओं बेहनों का किसानों का मजदूरों का मैं दो हिंदुस्तान नहीं बनने दूँगा एक हिंदुस्तान होगा जादा से जादा पैसा आपके स्वास्त में और आपकी शिक्षा में जाएगा बजट में हस्पताल बनाने के लिए कॉलेज और यूनिवर्सिटी बनाने के लिए भेड सारा पैसा कॉंग्रेस की सरकार डाल के देएगे आपके लिए आज कल आप बिमार होते हो प्राइवेट हस्पताल में जाना पड़ता है प्राइवेट हस्पताल में आप जाते हो लाकों रुपए देने पड़ते हैं और वही 15-20 लोगों को फाइदा होता है राजिस्तान में कॉंग्रेस पार्टी ने योजना दी मुफ्त में दवाई मुफ्त में इलाज हिंदुस्तान में यूपिय की सगरकार ने स्वास के लिए शिक्षा के लिए पैसा दिया मगर इस बार हम स्वास का अधिकार देने जा रहे हैं पुरे देश में सरकारी हस्पताल हाई कॉलिटी हस्पताल का जाल बिचा देंगे और आपका कम से कम पैसे में इलाज होगा और एक और बात याद रखिए आई-ई-टी सरकारी सरकारी इंस्टिट्यूट है प्राइबिट इंस्टिट्यूट नहीं है शिक्षा देने का कम सरकार का होता है और हम शिक्षा में भी आपके लिए जबरदस पैसा डालेंगे कि आप भी अपने बच्चों को एंजिनियर डॉक्टर बना पाओ ये पूरा नरेंद मोधी जेनओ जो प्राइबिटाइजेशन कर रखा है इससे लोगों का नुक्सान हो रहा है और हम आपको सरकारी कॉलेज, सरकारी उनिवरसिटी, हाई कॉलेटी के कॉलेज, हाई आइए मत, अभी कुछी दिनों में चुनाओ होने वाला है और चुनाओ के बाद कॉंग्रेस पार्टी के सरकार आएगी और नरेंद्र मोधी जी चौकीदार जी जाएंगे और आज, आज सुप्रीम कॉर्ट ने कहा है, कि राफायल मामले में चोरी हुई है, सुप्रीम कॉर्ट ने कहा है, कोई ना कुछ ना कुछ दाल में काला है, इन्वेस्टिगेशन करना पड़ेगा तो भाई और बेहनों, नियाए से कोई नहीं बच सकता, एक तरफ हम नियाए होजना देंगे, दूतरी तरफ हम किसान की मदद करेंगे, युवाओं को रोजगार देने का काम करेंगे, और राफायल मामले में भी, देश की एरफोर्स को नियाए मिलेगा, एरफोर्स से पैस दिल से बहुत-बहुत धन्यवाद, आकरी बात कहना चाहता हूँ, प्रियर रंदन जाथ, ठीक है, आपके मांग है, तो इसके बारे में हम देखेंगे, कोशिश करेंगे, मगर ये, आपने एमस की बात उटाई है, हमारी पूरी कोशिश होगी, मगर ये, आकरी बात मैं कहना चाहता हूँ, देखिए, दिपाजी है, और ये, प्रियर रंदन दाथ मुन्शी की कर्म भूमी है, कॉंग्रेस पार्टी के वो, बहुत मजबूत कर्मत निटा थे, और उनके यहां आया हूँ, उनके घर आया हूँ, उनके कर्म भूमी मैं आया हूँ, तो उनको याद करके मैं जाऊंगा, उन्होंने आपके लिए बहुत काम किया था, आपके लिए वो जीए, पुरा जीवन उन्होंने आपके लिए दिया, तो उनका मैं इस स्टेट से धन्यवाद करना चाहता हूँ, और दीपाजी और हमारे जो दूसरे कैंडिडेट्स हैं, उनका आप समर्तन कीजिए और उनको आप जिताइए, आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार, जहिए!